नमस्कार साथियों, जय हिंद। स्वागत है open study गुरुकुल परिवार में। ये हमारा SSC गुरुकुल, open study gurukul SSC के लिए चलता है स्पेशली। तो मेरा फ़र्ज़ है कि वे स्टूडेंट्स जो 10th पास या 12th पास होते हैं और उनकी SSC में जॉब लेना एक इच्छा है और अभी वो ग्रेजुएशन जो है कर रहे हैं और अभी सीजीएल और सीपीओ का फॉर्म नहीं भर सकते, यानी कि वो एलिजिबल नहीं है, तो उनके पास ऐसी कौन-कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं SSC के अंदर जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप 10th पास भी हैं या 12th पास हैं और आप तैयारी कर रहे हैं SSC cgl की, तो तब तक जब तक आप सीजीएल की तैयारी कर रहे हो तब तक बीच में आप कौन-कौन से फॉर्म्स भर सकते हो। हालांकि आपको आइडिया होगा ही अगर आप सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन अगर किसी का मूड है अभी आगे तैयारी करने का, अभी उसने स्टार्ट नहीं करी है, तो 10th और 12th वाले स्टूडेंट्स के लिए SSC के अंदर कौन-कौन सी पोस्ट होती हैं जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं और कितना टाइम जो है आपको तैयारी करना चाहिए, सारी चीज़ें बताऊंगा और कंप्लीट डिटेल के साथ बताऊंगा। ठीक है, उनका पे स्केल भी बताऊंगा, कितनी सैलरी मिलती है, कितनी मशक्कत करनी पड़ेगी आपको तैयारी के लिए, कितनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, सब बता दूंगा। ठीक है ना, क्योंकि जैसी क्वालिफिकेशन उतनी ही मेहनत, ठीक है ना, ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत आपको पड़ेगी नहीं, एक एक एग्जाम होता है बस इनका, सिंपल। तो SSC जो एग्जाम्स कराता है वो मैं सारे के सारे बताऊंगा, ग्रेजुएशन लेवल वाले नहीं बताऊंगा, सिर्फ 10th और 12th वाले बताऊंगा। ठीक है, जो 10th और 12th वाले एग्जाम भर सकते हैं, मतलब फॉर्म भर सकते हैं। तो देखो, 10th वाले स्टूडेंट्स के लिए यहाँ तो सिर्फ मैंने नाम लिखे हैं, इनको मैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, हर एक छोटी चीज़ एक्सप्लेन करूंगा, टेंशन मत लेना। अगर आप 10th पास हैं तो आप MTS के लिए अप्लाई कर सकते हैं, मल्टीटास्किंग स्टाफ। ठीक है, SSC जीडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, कांस्टेबल के लिए। ठीक है, SSC दिल्ली पुलिस के लिए स्पेशल, सिर्फ दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं 10th पास। ठीक है, शायद इसमें 10+2 भी लेता है, 10+2 लेता है दिल्ली पुलिस में। ठीक है, 10+2 लेता है इसमें। और इसके बाद आपका सिलेक्शन पोस्ट में क्या होता है, तीनों तरह के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपका 10th पास भी स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है, अलग-अलग पोस्ट के लिए वैकेंसीज आती हैं, अभी मैं बताऊंगा पूरी डिटेल, वैसे बता चुका हूँ एक वीडियो के अंदर, आज भी बताऊंगा। 12th पास भी स्टूडेंट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ग्रेजुएशन वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। स्टेनोग्राफर के लिए 10th 12th पास होना चाहिए, यानी कि 10+2 होना चाहिए, और सीएचएसएल के 10+2 होना चाहिए। ठीक है, तो चलिए इन सारी की सारी वैकेंसीज के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। देखो, सबसे पहले शुरुआत करते हैं SSC सीएचएसएल से। ठीक है, सीएचएसएल की फुल, फुल फॉर्म क्या होती है, कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल, यानी कि इसमें क्या होता है, आपकी 12th पास होनी चाहिए। ठीक है, 12th पास के बाद ही आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब इसमें बेसिक जानकारी देख लो, जैसे कि यहाँ पे आपका जो 2024 की जो वैकेंसीज आने वाली हैं, उसका जो कैलेंडर यानी कि नोटिफिकेशन आएगा वो आएगा अप्रैल में, ठीक है, फरवरी, मार्च, अप्रैल, अप्रैल में आएगा। उसके बाद मई में आपकी जो है रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे और उसकी उसी मंथ या जून या जुलाई के आसपास जो है आपकी पेपर हो जाएगा। जो एग्जाम होगा वो जून या जुलाई में होगा, ठीक है, इसी 2024 की बात कर रहा हूँ। इसमें आपकी एज लिमिट क्या होती है, 18 से 27 एज लिमिट होती है, ठीक है। 10th पास बच्चा जो है 18 के बाद फॉर्म भर सकता है, 18 उसकी एज होनी चाहिए कम से कम। और फीस होती है 100 रुपये जनरल और ओबीसी के लिए, बाकी सबका जीरो होता है, ठीक है, फॉर्म भरने की। ये बेसिक जानकारी है। अब मैं इसके थोड़ी और भी चीज़ें हैं, जैसे एग्जाम पैटर्न वगैरह होता है, सारी चीज़ें बताऊंगा धीरे धीरे, थोड़ा वेट करना, तसल्ली से बताऊंगा, आराम से, हर एक चीज़ बड़े प्यार से, ठीक है। सीएचएसएल के दो पेपर होंगे, एक तो टीयर वन और एक टीयर टू। तो टीयर वन का आप लोग जैसे पहले तो एक ही पेपर होता था सीएचएसएल का, अब दो होते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें से मतलब इसका लेवल अच्छा कर दिया है, क्योंकि इसमें भी अच्छी जॉब होती है। तो आप देखोगे यहाँ पे सीएचएसएल के दो पेपर होंगे। टीयर वन का जो सिलेबस होता है और उसका जो एग्जाम पैटर्न होता है, जनरल इंटेलिजेंस का मतलब होता है रीजनिंग। क्या होता है मेरे भाई? रीजनिंग। आपके 25 क्वेश्चन रीजनिंग के होंगे, एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है, 50 नंबर की रीजनिंग। जनरल अवेयरनेस का मतलब होता है जीएस या जीए आप कह सकते हैं, ठीक है, जीएस जनरल स्टडीज, ये भी 25 क्वेश्चन 50 नंबर के। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड होता है मैथ्स, यानी कि 25 क्वेश्चन 50 नंबर के, और इसी में इंग्लिश भी आती है। जो आपका सीजीएल का प्री एग्जाम का पैटर्न होता है वही सेम यहाँ पे होता है, 100 क्वेश्चन 200 नंबर के, और एक घंटे का टाइम मिलता है, ठीक है। ये प्री एग्जाम क्वालिफाइंग होता है। क्वालिफाई करने के बाद इसका सिलेबस भी देख लो, जैसे यहाँ पे रीजनिंग का सिलेबस है, लॉजिक लॉजिकल रीजनिंग, अल्फा में आ, जो है क्या है, alpha numeric series, ranking, direction, alphabet test, data sufficiency, coded inequalities, ये सब रीजनिंग का है, मैथ्स का है, इंग्लिश का है, और यहाँ पे जनरल अवेयरनेस का, ठीक है। इंग्लिश में आपको रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्लोज टेस्ट पूछे जाते हैं, पैराजम्बल्स पूछे जाते हैं, मिसलेनियस में आपके ग्रामर और वोकेबलरी की छोटी छोटी चीज़ें आती हैं, फिल इन द ब्लैंक्स होते हैं, और multiple meaning error, spotting error आते हैं, पैराग्राफ कंप्लीशन आता है, ठीक है, और वन वर्ड्स आते हैं, एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस, ये सारे के सारे इसमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये टाइप ऑफ क्वेश्चंस, सिलेबस अलग होता है, ठीक है ना। अब आ जाते हैं इनके लिए पोस्ट की बात कर लेते हैं और इनके पे स्केल की बात करते हैं। देखो इसमें दो तीन तरह की पोस्ट होती हैं सीएचएसएल के अंदर, ठीक है। जैसे एक तो लोअर डिवीजन क्लर्क की पोस्ट होती है, एक डेटा एंट्री ऑपरेटर की होती है, ठीक है। इसमें अलग अलग जो है, जैसे जैसे यहाँ पे data entry operator grade A और यहाँ पे अलग अलग ग्रेड की जो होती है, ठीक है ना। अब इसमें आप देखोगे पे स्केल जो है, देखो ग्रेड पे कौन सा है, 1900 ग्रेड पे, 2400 ग्रेड पे, ये सब आपको बहुत डिटेल वाली चीज़ें हैं। अगर आपको नहीं आइडिया है तो कोई चीज़, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। जो पहली बार मुझे देख रहा है उसको हो सकता है ग्रेड पे वगैरह समझ में ना आए। आप सिर्फ इतनी चीज़ें याद रखो कि इसकी 19,000 से सैलरी स्टार्ट होती है, इसकी 25,000 से सैलरी स्टार्ट होती है और इसकी भी 25,500 से स्टार्ट होती है डेटा एंट्री ऑपरेटर की, ठीक है ना।
और लोअर डिवीजन क्लर्क एलडीसी की जो पोस्ट होती है या जेएसओ की, जेएसए की पोस्ट होती है, उनमें उन्नीस हज़ार इसकी सैलरी होती है। बेसिक सैलरी होती है, इसमें अलाउंसेस जुड़ते हैं तो इसकी जो है चौबीस के आसपास शुरुआती सैलरी होती है, इन हैंड सैलरी, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद आता है आपका मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि MTS के लिए। यहाँ पे आपकी जो क्वालिफिकेशन वगैरह है सब कुछ बताऊंगा। इसी के साथ साथ MTS में दो तरह की वैकेंसी आती है, एक तो मल्टीटास्किंग स्टाफ होता है, एक हवलदार होता है। दो तरह की वैकेंसी होती है, दोनों ही 10th पास से फॉर्म भर सकते हैं। इनके जो नोटिफिकेशन है वो मई 2024 में आने वाले हैं। उसके बाद आपका जो एग्जाम होगा वो जुलाई अगस्त में होगा 2024 में। और 18 से 27 इसमें भी आपकी जो है एज लिमिट है, सौ रुपये इसमें भी फीस है आपको जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की। बाकी की जो कैटेगरी है उसमें जीरो है पेमेंट, कोई फीस नहीं है। इसमें दो तरह की जो है क्या है पोस्ट होती है, एक तो MTS की पोस्ट होती है multi tasking staff, non technical staff होता है, इनको कोई टेक्निकल वर्क नहीं दिया जाता है, ये सिर्फ ऑफिस वर्क का काम करते हैं, ऑफिस का ही काम करते हैं, इनको कोई टेक्निकल काम नहीं दिया जाता है, कंप्यूटर वगैरह कुछ भी नहीं दिया जाएगा, नॉर्मल काम होते हैं। एक होता है हवलदार, हवलदार का थोड़ा सा फिजिकल भी होता है, ठीक है, क्योंकि हवलदार नॉर्मल टाइप के हवलदार होते हैं। इनके लिए क्या चाहिए भाई, देखो अगर आप एलिजिबिलिटी की बात करते हैं यहाँ पे MTS की, तो ये तो क्लास टेन से भरे जाते हैं, ठीक है, और आपका जो है हाई स्कूल पास होना चाहिए। सीएचएसएल के लिए तो टेन प्लस टू चाहिए, लेकिन MTS के लिए आपको सिर्फ 10th पास चाहिए, ठीक है। हवलदार में फिजिकल होता है, MTS में फिजिकल नहीं होता है। हवलदार में फिजिकल होता है, याद रखना। देखो ऐसा नहीं है रनिंग होती है, इसमें वॉकिंग होता है, रनिंग की जगह वॉकिंग होता है। आपको बस कितना चलना है, 1600 मीटर 15 मिनट में वॉक करना है, दौड़ना नहीं है, ठीक है। फीमेल को एक किलोमीटर 20 मिनट में दौड़ना है, एक किलोमीटर मतलब 1000 मीटर, समझ गए। इसमें मेल के लिए जो हाइट होनी चाहिए वो एक सत्तावन, यानी कि नॉर्मल हाइट, मेरे से यहाँ ये मान लो मेरी एक पिचहत्तर है, समझ रहे हो ना, और ये एक साठ है, यानी कि इतनी इतनी हाइट होनी चाहिए। इसके अलावा जो है जैसे फीमेल के लिए एक बावन, यानी कि यहाँ तक चल जाएगी, है ना, कोई हाइट का इशू नहीं रहता है इसमें, ठीक है। 10th पास से आप फॉर्म भर सकते हैं। हवलदार के लिए अप्लाई करना चाहो उनके लिए भी, और MTS के लिए जो है अप्लाई करना चाहो 10th पास से ये भी कर सकते हैं। इसके बाद आ जाते हैं, देखो आ, इसका एग्जाम पैटर्न देख लो। मैथमेटिक्स आता है 20 नंबर का और 20 नंबर की रीजनिंग, ठीक है। पहला पेपर खत्म, मतलब इसके दो सेक्शन में पेपर होगा, एक ही दिन एक ही पेपर, पूरा पेपर होगा एक ही दिन, लेकिन दो सेक्शन में होगा। मैथ्स का रीजनिंग का एक साथ होगा, इंग्लिश का जीएस का एक साथ होगा। थोड़ा सा चेंज हुआ है इस बार 2022-23 में। तो इसमें क्या है, 40 नंबर का मैथ्स रीजनिंग 120, 3 नंबर का एक क्वेश्चन होता है, ठीक है ना। तो 60 नंबर 60 नंबर कितने हो गए, 120 नंबर हो गए, 40 क्वेश्चन, 45 मिनट का टाइम मिलता है इसमें। फिर दूसरा सेशन आपका स्टार्ट हो जाएगा जिसमें जीए का और इंग्लिश का पेपर एक साथ होता है, जिसमें 25-25 नंबर के, याद रखना ये दोनों क्वालिफाइंग होते हैं।
पहला पेपर होता है ना, ये क्वालिफाइंग होता है, मेरिट आपकी जीएस और इंग्लिश पे लगती है, याद रखना। तो इंग्लिश इसमें इंपॉर्टेंट रोल करती है, मैं इंग्लिश आपको पढ़ाता ही हूँ। पचहत्तर नंबर की इंग्लिश, पचहत्तर नंबर का जीएस, ठीक है। पैंतालीस मिनट का टाइम इसमें भी मिलता है, इसमें पचास क्वेश्चन और एक सौ पचास नंबर, ठीक है भाई। ये एग्जाम पैटर्न हो गया। इसके बाद सीधे आपका डीवी होता है। इसकी भी सैलरी देख लो, पोस्ट का नाम है आपका मल्टीटास्किंग स्टाफ और हवलदार, और MTS की जो सैलरी होती है अट्ठारह हज़ार से स्टार्ट होती है, इसमें अलाउंस जुड़ जाते हैं, याद रखना, ठीक है। और बाईस हज़ार होती है हवलदार की, ठीक है। ये पे स्केल भी दे रखा होता है, अगर इस ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है कोई दिक्कत नहीं, आप इतना मान के चलो कि सोलह हज़ार आपकी होती है MTS की इन हैंड सैलरी, इसमें अलाउंस से जुड़ के अट्ठारह हज़ार हो जाती है। ये बीस हज़ार होती है बेसिक सैलरी, बाईस हज़ार से शुरुआत हो जाती है, ठीक है ना। हाँ, ग्रेड पे है इसका अट्ठारह सौ ग्रेड पे है। ग्रेड पे अगर आपको समझना है तो नोटिफिकेशन का पूरा डिटेल आपको पढ़ना पड़ेगा, तब उसमें आपको पूरी डिटेल थोड़ा सा कुछ समझाने वाला होगा, और मैंने बहुत सारी स्ट्रेटेजिक वीडियोस में बता रखा है, ठीक है। तो पे स्केल वगैरह मैं अलग से किसी दिन समझा दूंगा, फिलहाल आप इतना समझ लो कि इसकी इन हैंड सैलरी कितनी होती है। इसके बाद आ जाते हैं स्टेनोग्राफर एग्जाम। देखो वे स्टूडेंट्स जो मैथ्स से डरते हैं उनके लिए स्टेनोग्राफर का एक बहुत अच्छा ऑप्शन होता है हमारी लाइफ में, ठीक है, SSC के अंदर। देखिए जरा ध्यान से पढ़िएगा, इस पूरी डिटेल को देख के डरा मत करो, मैं हर एक चीज़ को बड़े आसानी से जो जो चीज़ आपके मतलब की है उसको बहुत अच्छे से हाईलाइट करता हूँ, ठीक है। जैसे यहाँ पे स्टेनोग्राफर की जो पोस्ट है, दो तरह की पोस्ट होती है, तो ग्रेड सी और एक ग्रेड डी। ग्रेड सी में आपको टेन प्लस टू चाहिए, सॉरी ग्रेजुएशन चाहिए। देखो जरा नोटिफिकेशन कब रिलीज होगा भैया, जुलाई 2024 में, ठीक है। एप्लीकेशन क्लोजिंग डेट होगी आपकी अगस्त में, और ये जो पेपर होता है वो सीबीटी होता है, यानी कि ऑनलाइन पेपर होगा। अक्टूबर नवंबर 2024 में पेपर होगा इसका, ठीक है। इसके अलावा देखो स्किल टेस्ट भी होता है इसमें। स्किल टेस्ट क्या होता है मैं बताऊंगा धीरे धीरे। स्किल टेस्ट का मतलब होता है स्टेनोग्राफी अलग से आपको सीखनी होती है, यानी कि मैथ्स की जगह आपको स्टेनोग्राफी सीखनी पड़ती है। टेंशन लेनी है, आराम से सीख जाते हैं। एज लिमिट इसकी 18 से 30 होती है, ठीक है। और इसमें क्वालिफिकेशन दो तरह की चाहिए। अगर आप ग्रेड सी के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको बैचलर डिग्री चाहिए, और ग्रेड डी के लिए अप्लाई कर रहे हो तो टेन प्लस टू। अगर आप ग्रेड डी के लिए अप्लाई करोगे तो ten plus two, grade C के लिए अप्लाई करोगे तो बैचलर डिग्री यानी कि ग्रेजुएशन होना कंपलसरी। तो आप डी ग्रुप डी की यानी कि ग्रेड डी की फॉर्म जो है भर सकते हैं, ग्रेड डी की फॉर्म भर सकते हैं यहाँ पे टेन प्लस टू वाले स्टूडेंट्स, ठीक है। और इसमें क्या होता है, दो स्टेज में आपका पेपर होता है। पहला तो सीबीटी होता है, पूरा पैटर्न बताऊंगा, ठीक है, कौन कौन से सब्जेक्ट आते हैं। पहले आपका पेपर होगा टेस्ट ऑनलाइन, उसके बाद आपका होगा स्किल टेस्ट, यानी कि जो स्टेनोग्राफी स्किल है आपकी उसका टेस्ट होगा प्लस टाइपिंग, दोनों स्किल टेस्ट प्लस टाइपिंग, ये ऑफलाइन होता है पेपर, ठीक है। और इसकी जो फीस होती है इसकी भी सौ रुपये होती है, वो भी ओबीसी और जनरल की, बाकी की नहीं होती है, ठीक है ना। आगे चलो, इसकी एज लिमिट 18 से <clears throat> 30 बताई रखी है मैंने।
एजुकेशन क्वालिफिकेशन मैंने बता रखी है, बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए ग्रेड सी के लिए, ग्रेड डी के लिए टेन प्लस टू होना चाहिए बस। और इसमें फाइनेंस सॉरी फिजिकली आदमी फिट होना चाहिए, फिजिकली मतलब बहुत बड़ा कोई डैमेज नहीं होना चाहिए, समझ गए? हाँ जी। अब आ जाते हैं यहाँ पे कि देखो दो स्टेजेस में आपका पेपर होगा, मैंने बता दिया। एक तो रिटन पेपर होता है ऑनलाइन, उसके बाद skill test, objective type questions होते हैं, एमसीक्यूज मल्टीपल चॉइस वाले। 200 क्वेश्चन का पेपर होता है, 200 ही नंबर होते हैं, दो घंटे का टाइम मिलता है, बाइलिंगुअल होता है और 0.25 यानी कि वन बाई फोर की इसकी नेगेटिव मार्किंग होती है, ठीक है। इसके आगे बढ़ेंगे, इसका यहाँ पे पेपर का पूरा पैटर्न दे रखा है। इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है आपकी इंग्लिश, 100 नंबर की इंग्लिश, 50 का रीजनिंग और 50 की जीएस, 50 की रीजनिंग, 50 की जीएस और 100 नंबर की इंग्लिश, 200 नंबर का पूरा पेपर होता है प्री। उसके बाद आपका हो जाएगा क्या स्किल टेस्ट, यानी कि स्टेनोग्राफी सीखनी पड़ेगी। उसके बाद आपको स्टेनोग्राफी का जो है टेस्ट होगा, फिर टाइपिंग होगी और उसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बहुत सिंपल प्रोसीजर होता है, ज़्यादा टफ नहीं है, बस आपको स्टेनोग्राफी सीखनी है मैथ्स की जगह। चार सब्जेक्ट इसमें भी होते हैं, जो स्टेनोग्राफी आप सीखने जाओगे वो आपको पूरा बता देंगे कैसे कैसे पेपर होता है, ठीक है, टेंशन मत लेना। इसका भी जो है यहाँ पे पे स्केल दे रखा है। इसकी जो बेसिक सैलरी होती है वो होती है कितनी, बीस हजार से शुरुआत हो जाती है पर मंथ, ठीक है। और ग्रॉस सैलरी जो टोटल अलाउंसेस जोड़ जाड़ के कितनी होती है, थर्टी सेवन थाउजेंड, ठीक है। और इन हैंड सैलरी आपकी ये होती है अलाउंसेस जोड़ के इतनी, मतलब चौंतीस हजार इसकी इन बेसिक सैलरी होती है, अलाउंसेस जोड़ के आपकी सैंतीस अड़तीस हजार के आसपास हो जाती है, ठीक है। शुरुआती सैलरी ये बढ़ जाती है आगे चल के। ऐसे ही इसमें देखोगे आपकी जो सैलरी है तीस हजार सैलरी होती है, इसमें भी अलाउंसेस जोड़ के तैंतीस हजार तक आपकी टोटल सैलरी बनती है, ठीक है, ग्रेड डी में। आगे चलेंगे, अब आ जाते हैं सिलेक्शन पोस्ट की बात कर लेते हैं। इसमें किसी भी क्वालिफिकेशन का स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है। अगर आप 10th पास हैं तो भी आपके लिए इसमें पोस्ट है, 12th पास है तो भी आपके लिए पोस्ट है। इसमें आप लोगों के पास अगर बैचलर डिग्री है यानी कि क्वालिफाई सॉरी ग्रेजुएशन है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अलग अलग पोस्ट होती हैं। तो इसका जो है सौ रुपये फीस लगती है, ठीक है। मई में जो है इसका एग्जाम डेट दे रखा है, है ना। और इस बार जो वैकेंसीज आने वाली लगभग छः हज़ार। इसमें एक चीज़ अच्छी है कि इसमें पेपर एक ही होता है, लेकिन इसमें थोड़ा सा दिमाग आपको अपना खुद का लगाना होता है कि कौन सी पोस्ट के लिए मुझे अप्लाई करना है, कौन से रीजन से अप्लाई करना है, ठीक है। रीजनली आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, रीजनली ही आपको जॉब मिलती है, रीजनली ही आपका डीवी होता है, सब कुछ रीजनली ही आपका पेपर होता है। रीजनली मतलब जिस एरिया से आप बिलोंग करते हैं, जिस रीजन से आप बिलोंग करते हैं। इसमें क्या है, 10th पास से भी आप जो है अप्लाई कर सकते हैं, 12th पास से भी आप अप्लाई कर सकते हैं और ग्रेजुएशन से भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, और 18 से 30 इसकी जो है क्या होनी चाहिए, एज होनी चाहिए 18 से 30 के बीच में, ठीक है। और इसमें जो एग्जाम होगा, पहला पेपर होता है आपका रिटन यानी कि सीबीटी, उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा। ये स्किल टेस्ट सिर्फ ग्रेजुएशन वालों के लिए होता है, क्योंकि स्पेशल पोस्ट के ही लिए ग्रेजुएशन मांगते हैं, उसी में स्किल टेस्ट होता है। उसके तुरंत बाद डीवी होता है, आपको जॉब मिल जाती है। और अगर एक्स्ट्रा जानकारी लेनी है तो आप S S C dot N I C dot in पर जाके विजिट कर सकते हैं, इस पर आपको नोटिफिकेशन वगैरह सारी डिटेल मिल जाती है। इसके अलावा आते हैं एज रिलैक्सेशन भी मिलता है इसमें। अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं तीन साल का एज रिलैक्सेशन है, एस टी एस टी से बिलोंग करते हैं पाँच साल का है, पीडब्ल्यूडी के लिए दस साल का है, पीडब्ल्यूडी प्लस ओबीसी है तेरह साल का, पीडब्ल्यूडी प्लस एससी एसटी है तो आप पंद्रह साल का एज रिलैक्सेशन मिल जाता है इसमें। इसमें आप देखोगे नंबर ऑफ वैकेंसीज इस बार जो आ रही हैं 2024 में, फेज होते हैं इसमें, फेज 12 चल रहा है अभी, फेज 12 की वैकेंसीज आएंगी, सिलेक्शन पोस्ट फेज 12। इसमें एससी की पोस्ट है छः सौ सत्तासी, एसटी की पोस्ट है तीन सौ तिरालीस, ठीक है, और ओबीसी की है तेरह सौ बत्तीस, अनरिजर्व कैटेगरी की है पच्चीस सौ चालीस, ईएसएम की है एक सौ चौवन, ओएच की है छप्पन, डबल एच की है तैंतालीस, वी एच की है सत्रह, अदर्स की है सोलह, ई डब्ल्यू एस की है आपकी चार सौ सड़सठ। Total number of vacancies approximate कितनी आने वाली हैं, छः हज़ार, मतलब पाँच हज़ार छः सौ उनतालीस, ठीक है। आगे चलेंगे, देखो फेज ट्वेल्व यानी कि सिलेक्शन पोस्ट। सिलेक्शन पोस्ट में क्या होता है, फेज बदलते रहते हैं हर साल। अभी जो पिछला वाला जो एग्जाम हुआ था सिलेक्शन पोस्ट फेज इलेवन का हुआ था, अब फेज ट्वेल्व का हो रहा है, तो 2024 में फेज ट्वेल्व होगा। तो फेज ट्वेल्व के लिए देखो आप मैट्रिक्स यानी कि टेंथ पास भी अप्लाई कर सकते हैं, अगर आप 12th पास हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं, अगर आप बैचलर डिग्री है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और ज़्यादा डिटेल में जानकारी चाहिए तो आप अपना नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं जब नोटिफिकेशन आएगा, ठीक है भैया। अब आ जाते हैं सिलेक्शन पोस्ट फेज ट्वेल्व का एग्जाम पैटर्न। यहाँ पे समझ लो सेम है, इसमें भी रीजनिंग आता है, जीए आएगा आपका, मैथ्स आएगा और इंग्लिश, ठीक है। 25-25 क्वेश्चंस होंगे, 50-50 नंबर होंगे, 100 क्वेश्चन 200 नंबर, एक घंटे का टाइम, ठीक है भैया। और 20 मिनट एक्स्ट्रा मिल जाते हैं किन के लिए, कैंडिडेट एलिजिबल फॉर स्क्राइब्स, ठीक है, अलग जो कैटेगरी के लोग होते हैं ना, कैटेगरी मतलब वो वाली कैटेगरी नहीं, अलग, उनके लिए 20 मिनट एक्स्ट्रा मिलते हैं। अब इसमें देखो जानकारी समझ लो थोड़ी सी, इसमें ज़्यादा डिटेल में दे रखा है क्योंकि इसमें जानकारी ज़्यादा होती है सच में, यही कॉम्प्लिकेशन है इसमें बस, और कुछ नहीं है। जिसने अच्छे से फॉर्म भर दिया, अच्छे से पोस्ट वगैरह सेलेक्ट कर ली, उसका इसमें सिलेक्शन जल्दी हो जाता है सिलेक्शन पोस्ट में, ठीक है। तो देखो भाई यहाँ पर अलग अलग तरह की पोस्ट होती हैं, जैसे technical assistant, junior translator, language instructor, technical assistant economics में फिल्टर पंप ड्राइवर होते हैं, सीनियर ऑडियो विजुअल असिस्टेंट होते हैं, junior engineer chemical, data entry operator grade A, junior draughtsman और कैंटीन अटेंडेंट, ये सारे के सारे होते हैं। इनकी सैलरी देखो ग्रेड पे देखो अट्ठाईस सौ ग्रेड पे, छियालीस सौ ग्रेड पे, अड़तालीस सौ ग्रेड पे, अच्छा अच्छा ग्रेड पे है।
बयालीस सौ ग्रेड पे, उन्नीस सौ ग्रेड पे, बयालीस सौ ग्रेड पे, बयालीस सौ ग्रेड पे, चौबीस सौ, अट्ठाईस सौ, अठारह सौ। इनकी जो सैलरी होती है, जैसे बीस हज़ार से शुरुआत इसकी होती है, चौंतीस हज़ार चौंतीस हज़ार चौंतीस हज़ार, बीस हज़ार, चौंतीस हज़ार चौंतीस हज़ार, समझ रहे हो? सबसे ज़्यादा किसकी होगी? अड़तालीस सौ ग्रेड पे वाले की, है ना? तो आप देख लो। तो ये बेसिक सैलरी है अलाउंस जोड़ने के बाद इन हैंड सैलरी। इसके बाद आ जाओ, अब आ जाते हैं SSC जीडी के भी फॉर्म आते हैं भैया। SSC जीडी सबसे लास्ट में पेपर होता है। SSC जीडी में क्या है, 10th पास और जो है अप्लाई कर सकते हैं, 12th पास भी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें क्या होता है, जैसे कांस्टेबल होते हैं लेकिन ये सेंट्रल पुलिस फोर्सेज होते हैं, सेंट्रल जो है आर्म्ड फोर्सेज होते हैं, जैसे सीआरपीएफ हो गया, एनआईए हो गया, एसएसएफ हो गया, है ना, राइफलमैन हो गया, जीडी इन आसाम, समझ गए, राइफल, ये आपका अलग एग्जाम होता है। तो इसमें जो आर्म्ड फोर्सेज वाले, जो जैसे जिसको फोर्स में जाने का शौक है, समझ रहे हो, आर्मी वगैरह में नहीं हो पाया क्योंकि इसमें जो है फिजिकल हाइट वगैरह थोड़ा सा आर्मी के कंपैरिजन में चीज़ें कम मांगी जाती हैं, लेकिन थोड़ा सा पढ़ा लिखा होना चाहिए। तो इसके नोटिफिकेशन अगस्त 2024 में आएंगे, सितंबर में इसका क्या होगा, एग्जाम होगा आपका दिसंबर 2024-25 में या जनवरी 2025 में। इसमें क्वालिफिकेशन क्या चाहिए भैया, 10th पास चाहिए जीडी में। 10th पास से आप क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। 18 से 23 साल इसकी क्या होती है, एज होती है, याद रखना इस चीज़ को, 18 से 23, इससे ज़्यादा नहीं। इसके बाद इसका सिंपल सा पेपर होता है, 20 नंबर की रीजनिंग, 20 नंबर की जीए और 20 नंबर का मैथमेटिक्स और 20 नंबर की आपकी इंग्लिश या हिंदी में से ऑप्शनल चूज कर सकते हैं कि आप इंग्लिश का पेपर देना चाहते हो या हिंदी का। टोटल 80 क्वेश्चन होते हैं 160 नंबर के। समझ में आ गई बात? 2 नंबर का एक क्वेश्चन होता है, एक घंटे का टाइम पीरियड होता है, आराम से पेपर दे लोगे। इसके तुरंत बाद आपका फिजिकल होता है फिर, ठीक है। फिजिकल में आप देखोगे जैसे हाइट चाहिए 170, अच्छी खासी हाइट होती है, मेरी 175 है, यानी कि ऑलमोस्ट यहाँ तक आप होने चाहिए, अच्छी हाइट होनी चाहिए ठीक ठाक। चेस्ट आपका मेल के लिए बता रहे हैं, मेल वो भी जनरल ओबीसी और एससी के लिए 80 से 85 सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है। मेल के लिए जो हाइट होती है एसटी वालों के लिए वो 162, यानी कि काफी कम, 8 सेंटीमीटर इतनी मान के चलो मेरे, ठीक है। और ये होती है आ, जो है चेस्ट कितने भाई, 76 से 80 होना चाहिए, फुला के 80 और नॉर्मल 76। फीमेल के लिए 157 और चेस्ट नहीं नापे जाते, नॉन अवेयर्ड है मतलब इसमें अभी पता नहीं है, और 150 होनी चाहिए फीमेल के एसटी के लिए, ठीक है। तो इस तरह से ये तो आपका फिजिकल। अब इसमें फिजिकल में रनिंग होती है 5 किलोमीटर 24 मिनट में, ठीक है, 5 किलोमीटर 24 मिनट में, डेढ़ मतलब 1600 मीटर 8 मिनट में, 8.5 मिनट में फीमेल के लिए, 1600 मीटर 8.5 मिनट में फीमेल के लिए, एसटी वालों के लिए, सबके लिए सेम है।
तो ये आपका फिजिकल होता है। इसके अलावा फिर आपका जो है सैलरी देख लो भाई, यहाँ पे सैलरी जो है पे लेवल आपका वन के अकॉर्डिंग इसमें सैलरी मिलती है। अट्ठारह हज़ार से लेके छप्पन हज़ार तक इसकी जो है लास्ट सैलरी होती है, यानी कि अट्ठारह हज़ार से शुरू होती है, बेसिक सैलरी अट्ठारह हज़ार होती है इसमें। और ये अलग टाइप के फोर्सेज होते हैं, एक एक अलग यूनिट होती है सेपॉय जिनको बोलते हैं। सेपॉय होता है, जैसे ये आपने देखा होगा पहले के ज़माने पे अंग्रेजों के यहाँ, अंग्रेजों का जब राज था तब इंडियन कुछ कांस्टेबल रखते थे ये लोग, है ना, फालतू के लिए, मतलब एक्स्ट्रा भीड़ को संभालने के लिए। तो ऐसे ही छोटे लेवल के कांस्टेबल होते हैं, उनको सिपाही बोलते हैं, जो सबॉर्डिनेट रोल प्ले करते हैं, ठीक है, सेंट्रल प्लेसेस पे। और बीएसएफ हो गए, सीआरपीएफ हो गए, ये थोड़े ठीक ठाक जवान होते हैं, इनको अच्छी ट्रेनिंग मिलती है ना। ये सेंट्रल पुलिस फोर्सेज हैं भाई, इनको कहीं भी किसी भी बॉर्डर पे भेजा जा सकता है। CISF, ITBP, SSB, SSB, NIA and rifleman, ये अच्छे सैनिक होते हैं, ठीक है, इनको बढ़िया सैनिक जो होता है, ये लेवल टू होते हैं। इनकी सैलरी इक्कीस हज़ार से स्टार्ट होती है और सत्तर हज़ार तक पहुंच जाती है, ठीक है ना। ये बेसिक सैलरी अलाउंस के बाद ये बढ़ जाती है, लगभग इसको चौबीस हज़ार बाईस हज़ार के आसपास सैलरी मिलती है और इनको करीब चौबीस हज़ार के आसपास सैलरी मिलती है, ठीक है ना। तो ये होते हैं जीडी के। अच्छा, इसका भी पेपर देख लो, दिल्ली पुलिस का। दिल्ली पुलिस में भी आप टेंथ के बाद और अप्लाई कर सकते हैं, सॉरी ट्वेल्थ के पास, ठीक है, ट्वेल्थ के बाद दिल्ली पुलिस में आप ट्वेल्थ के बाद टेन प्लस टू के बाद जो है अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपका रीजनिंग का, जीए का और मैथ्स का और कंप्यूटर का एक छोटा सा पेपर होता है दिल्ली पुलिस का अलग से, अब SSC ही ले रहा है आजकल। और इसमें दो तरह की जो है भर्ती होती है, एक तो दिल्ली पुलिस कांस्टेबल और एक दिल्ली पुलिस मिनिस्ट्रियल वाला एग्जाम होता है जिसमें इंग्लिश भी आती है, इसमें इंग्लिश नहीं है, ठीक है। तो वो जो मिनिस्ट्रियल वाला एग्जाम होता है उसमें बीस नंबर की इंग्लिश आती है। इसमें आप देखोगे पचास नंबर की तो जीए है, पच्चीस नंबर की रीजनिंग है, पंद्रह नंबर का मैथ्स है और दस नंबर का कंप्यूटर है। टोटल आपके सौ क्वेश्चन है, सौ नंबर के, एक एक नंबर का एक क्वेश्चन, ठीक है। डेढ़ घंटे का आपको इसमें टाइम मिल जाता है, नब्बे मिनट। तो ये आप दिल्ली पुलिस के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। ये सिर्फ दिल्ली पुलिस में ही कांस्टेबल की भर्तियां होती हैं। दिल्ली पुलिस कांस्टेबल वो सिर्फ SSC ही करा रहा है इस टाइम पे, इससे पहले नहीं कराता, इससे पहले दिल्ली पुलिस खुद ही कराता था, ठीक है ना। तो ये दिल्ली पुलिस की। अब ये सारी की सारी मैंने वैकेंसीज के बारे में आपको बता दिया। अगर आपको इंग्लिश पढ़नी है तो आप ओपन स्टडी एप्लीकेशन डाउनलोड करके SSC के लिए कोई भी किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो आप पढ़ सकते हो। ये तो बस ऐसे आ गया है प्रमोशन तो मैंने बता दिया है, बाकी आपको सारी डिटेल मैंने बहुत अच्छे से बताई है। अगर आपको बेनिफिशियल लगती है तो आप मुझे बता दीजिएगा कमेंट करके। अगर कोई चीज़ रह गई होगी तो मैं उसके लिए अलग से वीडियोज़ बना दूंगा, ठीक है ना। जैसे मैंने कोशिश करी है कि इसमें सब कुछ समझा दूँ, है ना, बहुत डिटेल में भी नहीं बताया और बहुत ऐसा नहीं है कि सुपरफिशियली बता दिया, मैंने ऊपर ऊपर से नहीं बताया, मैंने आपको काफ़ी चीज़ें हद तक बताई हैं। लेकिन जो एकदम फ्रेशर होगा, जिसको सच में कुछ नहीं पता है, उसको थोड़ा सा हो सकता है पे स्केल वगैरह समझने में दिक्कत हुई हो, वो आप लोग धीरे धीरे समझ जाओगे जब तैयारी शुरू करोगे, ठीक है ना। तो इंग्लिश फाउंडेशन बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं ओपन स्टडी एप्लीकेशन पे, रिकॉर्डेड बैच भी अवेलेबल है। और गुरुकुल अगर ज्वाइन करना चाहते हैं सीजीएल के लिए तो आप लोग कॉन्टैक्ट नंबर्स पे कॉल मैसेज कर सकते हैं। यहाँ आपको रहना, खाना, क्लासेस, लाइब्रेरी, रूटीन, गाइडेंस सब कुछ एक ही जगह मिलता है। SSC के लिए तैयारी करनी अगर आपको सीजीएल के लिए तो।
दिल्ली आइए, open study gurukul, ठीक है। बाकी आपको जो भी चीज़ें मैंने समझाई हैं, thank you so much, see you in the next session. Comment करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है भाई।